तो आज है इस घर में हमारा लास्ट डे। तो यहाँ आप देख सकते हैं सारा सामान जा चुका था, कुछ सामान बचा है जो हम अपने साथ लेके जाने वाले हैं। तो यहाँ पे मैं आपको दिखा रही हूँ। तो ये देखिए घर हमारा इस तरह से खाली हो चुका है। कुछ गमले हमने रखे थे वो भी हम अपने साथ लेके जाएंगे। कुछ गमले जो जा चुके हैं, पौधे जा चुके थे और कुछ हमने रखा हुआ था, तो कुछ हम लेके अपने साथ ही जाएंगे। तो सब कुछ खाली हो चुका है। अब हम यहाँ से निकलेंगे और जाएंगे अपने घर, नए वाले घर में। तो हम रेंट पे थे, अभी भी जहाँ जा रहे हैं वहाँ भी हम रेंट पे ही है, क्योंकि हमारा ट्रांसफ़र वाला जॉब है, हर तीन से चार साल में ट्रांसफ़र होती है। तो इस वजह से हमारा ट्रांसफ़र हो चुका है। तो अब हम अपने नए घर में आ चुके हैं। तो अगर आपको ये सड़क पता है कहाँ की है क्या है तो मुझे कमेंट करना, बताना कि हम कहाँ शिफ्ट हुए हैं क्या है, आपको कुछ आइडिया हो तो। तो इस घर में आके अराउंड वन वीक हो चुका था। तो आ, मैंने सोचा कि क्यों ना चिकन बनाया जाए, बहुत दिन हो चुके थे, एक महीने से ज़्यादा हो चुका था घर में चिकन नहीं बना था। तो बस वही चिकन बनाने की तैयारी चल रही थी। तो मैंने सोचा आपके साथ भी शेयर कर लूँ। इस घर में पहली बार हम चिकन बना रहे हैं, तो एज़ अ मेमोरी ये जो है हमारे पास भी रहेगा और आपके साथ शेयर भी कर लूँगी मैं। तो सबसे पहले मैंने क्या किया, चिकन को धो के अच्छे से इसे मैरिनेट करने के लिए छोड़ दिया है। तो इसमें मैंने दही डाला था, हल्दी डाला है, नमक डाला है। उसके बाद क्या करने वाली हूँ मैं, थोड़ा सा लहसुन, अदरक और मिर्च इसका पेस्ट तैयार कर लूँगी। पेस्ट तैयार करके इससे भी इसमें मैं डालने वाली हूँ। अच्छा, यहाँ पे मैंने लाल मिर्च भी डाला हुआ है और ये जो लाल मिर्च है, ये लाल मिर्च मैं डाल रही हूँ यहाँ पे, ये तीखा वाला लाल मिर्च है, कश्मीरी लाल मिर्च नहीं है। इन सबको पहले मिलाऊंगी मैं, उसके बाद पेस्ट भी तैयार करूँगी। पेस्ट तैयार करके वो भी डालूँगी। अगर आप भी बहुत जल्दी में हैं, चिकन आपके पास पहले आ गया है, तो इस तरह से मैरिनेट करके इसे छोड़िएगा और उसके बाद बनाइएगा, उसका रिज़ल्ट आपको बहुत अच्छा मिलने वाला है। क्योंकि ये जो चिकन है लास्ट में मैं आपको दिखाऊंगी, इसका रिज़ल्ट बहुत अच्छा आया था और ये खाने में भी काफ़ी ज़्यादा टेस्टी लग रहा था। अगर आप भी नॉनवेज खाते हैं, नॉनवेज के शौकीन हैं, तो इस तरह से बना के देखिएगा। क्योंकि कभी-कभी जो चिकन का पीस होता है काफ़ी बड़ा होता है और उसमें जो मैं पीस होता है जो थोड़ा-सा च्यू होता है, मतलब थोड़ा-सा उसे चबाना पड़ता है, वो वाला पीस सबसे ज़्यादा डिफ़िकल्ट होता है। अगर घर में आपके बच्चे हैं, बूढ़े हैं, तो उनको सब वो सब चबाना थोड़ा-सा डिफ़िकल्ट होता है उन सबको। तो इस तरह से अगर आप मैरिनेट करके रखेंगे तो उसे चबाने में आपको ईज़ी होगा, काफ़ी सॉफ्ट बन जाता है।
तो यहाँ पे मैंने अदरक, लहसुन और मिर्च का पेस्ट तैयार कर लिया था और इसे मैं इसमें डाल दूँगी और मैरिनेट करने के लिए छोड़ दूँगी। मिनिमम आप आधे घंटे भी अगर मैरिनेट करते हैं चिकन को बनाने से पहले तो उसका टेस्ट जो है वो डबल हो जाता है। तो हमेशा चिकन जब भी आए सबसे पहले अगर आपके पास बहुत का, काम है जैसे कि घर पे जो लोग रहते हैं, जैसे मैं घर पे हूँ तो घर पे आपको हर थोड़ी थोड़ी देर में काम होता ही है। तो जैसे चिकन आए तुरंत धो के उसे सबसे पहले आप मैरिनेट करके रख लीजिए। तो यहाँ पे मैंने मैरिनेट करके इसे अराउंड एक घंटे छोड़ दिया था क्योंकि मेरे पास टाइम था। एक घंटे के बाद मैं अब आई हूँ, अब मैं यहाँ पे चिकन बनाना शुरू करूँगी। तो यहाँ पे जो मैं ऑयल यूज़ कर रही हूँ, मस्टर्ड ऑयल यूज़ कर रही हूँ क्योंकि हम मस्टर्ड ऑयल ही यूज़ करते हैं। बहुत रेयर ही हम रिफाइंड यूज़ करते हैं, सब्ज़ी वगैरह के लिए तो नहीं यूज़ करते हैं। सब्ज़ी वगैरह जो भी होता है वो सरसों के तेल में ही बनता है, मस्टर्ड ऑयल में ही बनता है। तो यहाँ पे मैंने लिया है, बहुत ज़्यादा मैंने तेल नहीं लिया है, आपने आपने देखा होगा। और चिकन जो है वो थोड़ा ज़्यादा है, आप देख सकते हैं, क्योंकि ज़्यादा लोगों के लिए बन रहा है चिकन। और इसके साथ ही यहाँ पे मैं प्याज भी डालूँगी। अच्छा, जितना चिकन है उससे थोड़ा सा ज़्यादा, मतलब चिकन जितना, अगर मान लीजिए एक किलो चिकन है तो आधा किलो चिकन, आधा किलो प्याज, यानी कि आधा किलो प्याज से थोड़ा सा ज़्यादा, इतना आपको इस मेज़रमेंट में रखने से आपका जो चिकन है वो लटपट जो बोलते हैं ना, अच्छे से ग्रेवी के साथ बनता है, उस तरह से बनेगा। क्योंकि सबको आज चिकन जो था थोड़ा थिक ग्रेवी में चाहिए था, बहुत पतली वाली ग्रेवी नहीं चाहिए थी, थिक वाली चाहिए थी और एकदम गाढ़ी भी नहीं चाहिए थी। तो उसी के अकॉर्डिंग मैंने यहाँ पे प्याज लिया है और तड़के में मैंने जीरा, लाल मिर्च, तेज़पत्ता, लौंग, इलायची, दालचीनी और एक स्टार जो गरम मसाला होता है उसे भी मैंने यहाँ पे डाला हुआ है। तो ये सारे गरम मसाले मैंने डाल दिया। थोड़ा सा प्याज जो है मैंने लंबा लंबा काट लिया था, काट के इसे धो के रख लिया था और उसके बाद प्याज को डाला। जब प्याज हल्का सा पिंक हो गया तो उसके बाद मैंने यहाँ पे अदरक, लहसुन और मिर्च का जो पेस्ट होता है उसे डाला। उसे भी डाल के हम थोड़ा सा भून लेंगे। अब यहाँ पे जो हमने चिकन मैरिनेट किया हुआ था उसे यहाँ पे डाल रहे हैं। अच्छा, जब भी चिकन मैरिनेट करें और इस तरह से आप प्याज के साथ पकाते हैं तो प्याज अपना मिठासपन देता है। तो उस मिठासपन को काटने के लिए, उस मिठासपन को बैलेंस करने के लिए जो दही है वो काफ़ी इम्पोर्टेंट रोल प्ले करता है। तो आप जब भी मैरिनेट करें तो चिकन में थोड़ा सा दही डालें। इसके साथ ही जो चिकन का पीस होता है वो भी टेंडर हो जाता है, सॉफ्ट हो जाता है दही डालने से। तो दही का यूज़ ज़रूर करें, आपके पास दही हो तो दही ज़रूर डालिएगा मैरिनेशन के टाइम में। उससे चिकन का जो पीस है वो सॉफ्ट भी होगा, साथ ही साथ जो प्याज का मिठासपन है उसे ये बैलेंस करने में हेल्प करेगा। तो यहाँ पे मैंने इसे इन सबको अच्छे से डाल के यहाँ पे थोड़ा सा नमक डाल रही हूँ ताकि नमक से प्याज जो है अब जल्दी गलना शुरू होगा, साथ ही साथ वो पानी भी छोड़ेगा और सब कुछ साथ में अच्छे से भुनता चला जाएगा।
अब यहाँ पे मैं सारे मसाले निकाल के रख चुकी हूँ। मसाले भी आप देख सकते हैं बहुत ज़्यादा कुछ नहीं है, क्योंकि घर पे जब भी हम चिकन वगैरह बनाते हैं, खाते हैं, तो ऐसे रेस्टोरेंट जैसा नहीं बनाते हैं, बहुत ज़्यादा मसाला तेल यूज़ करते हैं। और गर्मियाँ भी हैं तो तेल मसाला जितना कम हो उतना अच्छा। तो यहाँ पे मैंने हल्दी, कश्मीरी मिर्च, लाल मिर्च पाउडर, धनिया, जीरा, ये सारी चीज़ें मैंने इसमें डाल दी है। अब इन सबको हमें धीरे-धीरे चलाते जाना है, पकाते जाना है। अच्छा, जब भी मैं जल्दी में होती हूँ तो मैं क्या करती हूँ, कश्मीरी मिर्च, हल्दी, नमक और चिकन मसाला ये सब ये डालती हूँ, बाकी चीज़ें नहीं डालती हूँ, बस भून लेती हूँ अच्छे से, उससे भी टेस्ट काफ़ी अच्छा आता है। अब धीरे-धीरे धीरे-धीरे इन सबको आपको पकाना है। लास्ट में मैं आपको एक सीक्रेट इंग्रेडिएंट बताने वाली हूँ जिसे आपको ज़रूर ऐड करना है, जिससे कि आप चिकन जो है वो काफ़ी ज़्यादा टेस्टी होने वाला है। तो यहाँ पे मैं धीरे-धीरे धीरे-धीरे इसे पका रही हूँ। गैस का फ्लेम आपको कम कर देना है। अगर हो सके तो सबसे छोटे वाले बर्नर, अगर आपके पास टाइम है तो सबसे छोटे वाले बर्नर में चढ़ा दीजिए। ये आपका चिकन आराम से आधे घंटे से एक घंटे के लगभग में धीरे-धीरे धीरे-धीरे इस तरह से पकेगा। पहले आप भून लीजिएगा, भूनने के बाद जब ये पानी सूख जाएगा तो आपको उसमें पानी डाल देना है। उसके बाद धीरे-धीरे इसे पकते रहने दीजिएगा, तब तक पकाइएगा जब तक कि प्याज जो है वो अच्छे से गल ना जाए। तो यहाँ आप देख सकते हैं प्याज अच्छे से गल चुका है। अब यहाँ पे मैं घर पे बना हुआ गरम मसाला जो है वो थोड़ा-सा डाल रही हूँ और ये जो मैंने डाला है ये है घी। घी आप तड़का लगाने की जगह इस तरह से ऊपर से डालिएगा तो घी का जो टेस्ट है वो काफ़ी अच्छा आता है। और यहाँ पे मैं आपको दिखाऊँगी जो पीस जो है बहुत चबाने वाला होता है वो भी कितनी आसानी से टूट रहा है, कितनी आसानी से दिख रहा है आपको, काफ़ी आसानी से टूट जाता है और काफ़ी अच्छा बनता है। तो इसे आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा।